इन गर्मियों में शहद को आप एक बार मेरे तरीके से इस्तेमाल करके देखो, आपके जो स्किन है वो इतनी ज़्यादा ग्लो करेगी कि लोग आपसे पूछेंगे क्या लगा रहे हो। साथ ही आपकी स्किन टाइट हो जाएगी, आपके चेहरे में ग्लो आ जाएगा, रंग भी साफ़ हो जाएगा और बहुत सारे आपको फ़ायदे मिलने वाले हैं। तो हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu lifestyle में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। तो चलिए दिखाती हूँ आपको शहद कैसे इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहला जो स्टेप है, मैंने अपने फेस पे कोई मेकअप नहीं किया, अपने फेस को आपको अच्छे से धो लेना है। इसके बाद लेना है कच्चा दूध और इस तरह से जो मेकअप रिमूविंग पैड होता है उसको इसमें डिप करके, नहीं है तो कोई कॉटन का कपड़ा, रुमाल भी ले सकते हैं। तो इसमें डिप करके निचोड़ लेना और अपने चेहरे को, गर्दन को इससे अच्छे से साफ़ कर लेना है। वीडियो की स्पीड मैंने थोड़ी तेज़ कर रखी है, इसलिए ऐसा मत समझिएगा कि मैं बहुत जल्दी जल्दी कर रही हूँ। आपको थोड़ा सा धीरे धीरे करना है। तो ये देखिए सारी मैल मिट्टी गंदगी निकल गई है। सेकंड स्टेप देखते हैं क्या करना है। इसके लिए मैंने थोड़ी सी कॉफ़ी ली है, आप कोई भी कॉफ़ी ले सकते हैं, पाउच वाली हो वो भी ले सकते हैं। इसके अंदर थोड़ा सा मैंने चावल का आटा ऐड किया है और इसमें मैं डाल रही हूँ शहद। यहाँ पे मैं बढ़िया क्वालिटी का शहद यूज़ कर रही हूँ, जो कि जिसे रॉ honey बोलते हैं। आप कोई सा भी शहद यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे मैंने शहद इस तरह से मिक्स कर लिया। अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा नींबू का रस ऐड कर रही हूँ, जो कि हमारी स्किन में ग्लो लेकर आता है, डार्क स्पॉट पिगमेंटेशन को कम करता है। इस तरह से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा बहुत ही अच्छा स्क्रब तैयार हो गया है, जो कि हमारे चेहरे की गंदगी भी निकालेगा, साथ ही बहुत अच्छा ग्लो भी देगा, रंग को भी साफ़ करेगा, डार्क स्पॉट पिगमेंटेशन को भी कम करेगा अगर रेगुलर इसे करते। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा स्क्रब इस तरह से आपको अपने चेहरे पे लगाना है और बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से मसाज करनी है। आप देखेंगे कि जितनी भी गंदगी है, डेड स्किन है, टैनिंग है, मैल मिट्टी है, वो सब इससे साफ़ हो जाएगा और स्क्रब करने के बाद आपका चेहरा आपको बहुत ज़्यादा क्लीन नज़र आएगा। बिल्कुल भी तेज़ हाथों से नहीं करना है, हल्के हल्के हाथों से, दोनों हाथों से आपको चेहरे को स्क्रब करना है, जैसे मैं कर रही हूँ। तो मैं थोड़ा सा आपको तेज़ लग रहा होगा, फिर भी बहुत हल्के कर रही हूँ, बट जैसे कि इस वीडियो की स्पीड तेज़ है तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से और अपनी नाक पे और अपनी चिन पे ज़्यादा करना है, क्योंकि वहाँ पे ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स होते हैं तो वो भी साथ साथ निकल जाते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा दूध है तो मैं भी उसे भी इस्तेमाल कर लेती हूँ। अगर आपको थोड़ा सा सूखा सूखा लगे तो आप दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे पाँच मिनट से ज़्यादा आपको स्क्रब बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो आप आपकी स्किन छिल सकती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बहुत लोग सोचते हैं कि ज़्यादा रगड़ेंगे तो ज़्यादा चमक आएगी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल हल्के हाथों से आपको स्क्रब करना है। मैं आपको एक बार क्लीन करके भी यहीं पे दिखा देती हूँ। तो काफ़ी अच्छे से ओपन पोर्स जो हैं हमारे रोम छिद्र, वो अच्छे से साफ़ हो जाते हैं, अंदर से मैल मिट्टी, तेल, गंदगी सब निकल जाता है, जिससे आपकी एक्ने पिंपल की प्रॉब्लम्स भी धीरे धीरे कम हो जाती हैं। खाली पानी से मैंने वॉश कर लिया है और आप देख सकते हैं क्या चेहरा कितना ज़्यादा साफ़ नज़र आ रहा है। सिर्फ अभी दो स्टेप किए हैं।
अभी दो स्टेप बाकी हैं। तो अब आती है तीसरे स्टेप की बारी। उसके लिए हमें यहाँ पे क्या करना है, लेना है थोड़ा सा शहद और अब इसके अंदर मैं मिला रही हूँ एलोवेरा जेल। आप कोई सा भी एलोवेरा जेल मिला सकते हैं, फ्रेश वाला है तो उसे भी ग्राइंड करके मिला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और तीसरी चीज़ जो इसके अंदर मैं अब ऐड करने वाली हूँ वो भी बहुत कमाल की है, जो है कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल। बिल्कुल थोड़ा सा मिलाना है क्योंकि गर्मी का टाइम है। और ये हमारी बहुत ही अच्छी फेस मसाज क्रीम तैयार हो गई है। इसे लगाने के बाद तो जो जादू होता है चेहरे पे मैं बता नहीं सकती। इसे मैं अक्सर यूज़ करती हूँ अपने चेहरे को सॉफ्ट बनाने के लिए। अगर आपकी स्किन मॉइस्चराइज रहेगी ना, आपको जल्दी झुर्रियाँ नहीं आएंगी। तो यहाँ पे मैं जो क्रीम है इसको पूरे फेस पे, गर्दन पे लगाने वाली हूँ और इस तरह से मसाज करूँगी बिल्कुल हल्के हाथों से। एक एक स्टेप कम से कम दस बार करिएगा। मसाज करने से क्या फ़ायदे होते हैं मैं बताती हूँ आपको। एक तो ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, जिससे आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाती है, आपके पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट की प्रॉब्लम कम हो जाती है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती है, आप यंग नज़र आते हैं, जवान नज़र आते हैं जब स्किन टाइट हो जाती है। और ये जो शहद होता है ना, ये हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है, एलोवेरा जेल मॉइस्चराइज़ करता है, नारियल का तेल मॉइस्चराइज़ करता है, तो हमारी स्किन में सूखापन बिल्कुल भी नहीं होगा। जब सूखापन होता है तभी फाइन लाइन्स और रिंकल्स आते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से आपको अपनी चेहरे की मसाज करनी है, जैसे जैसे मैं कर रही हूँ, हर स्टेप कम से कम दस बार करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं जॉ लाइन की कर रही हूँ। इससे क्या होता है, जॉ लाइन हमारी शार्प होती है। बहुत सारे लोगों को देखा होगा ना, डबल चिन होती है, तो मेरी भी पहले थी, बट इस तरीके से मैं करती रही करती रही, थोड़ा मैंने वेट लूज़ किया अपना, तो अपने आप ही मेरी डबल चिन चली गई और बहुत अच्छे से मेरी जॉ लाइन नज़र आ। मैं डेली इस तरह से मसाज करती हूँ। अगर आप सीखना चाहते हैं ना मसाजिंग टेक्निक की कैसे आप अपनी स्किन को टाइट कर सकते हैं, अगर आपकी भी झुर्रियाँ नज़र आने लगी हैं तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, एक मैं अलग से वीडियो बना दूंगी कि मैं डेली किस तरीके से अपना मसाज करती हूँ अपने चेहरे का, ताकि मेरी स्किन टाइट रहे, मैं जवान दिखूँ। तो ये देखिए, यहाँ से आपने देखा होगा जॉ लाइन के पास से जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है तो स्किन नीचे लटक जाती है, तो यहाँ से इसे ऊपर उठाना बहुत ज़रूरी है। गर्दन पे झुर्रियाँ आ जाती हैं, माथे पे झुर्रियाँ आने लगती हैं। तो जैसे जैसे मैं स्टेप कर रही हूँ ना, सेम इसी तरीके से हर स्टेप को दस दस बार करना है और फिर इसे रिपीट करना है। तो इस पूरे प्रोसेस में आपको दस मिनट लग जाएंगे, ठीक है। ये देखिए किस तरह से कर रही हूँ। तो आ, कम से कम पाँच मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट आपको इसे करना है, फिर खाली पानी से वॉश कर देना है। मैंने यहाँ पे इसे खाली पानी से वॉश कर दिया है और इसके बाद जो स्किन हो जाती है, आप अपने जब स्किन को टच करेंगे ना आपको फील होगा कि आपने क्या लगा, इतनी सॉफ्ट लगती है कि मतलब मेरा तो बार बार हाथ लगाने का मन करता है। चलिए चौथा स्टेप देख लेते हैं क्या करना है इसके लिए। तो इसके लिए एक चम्मच मैंने बेसन लिया है।
जिन लोगों को बेसन सूट नहीं करता है, वो लोग इसमें मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ी सी मैं यहाँ पे कस्तूरी हल्दी ले रही हूँ, जो कि बहुत अच्छी होती है स्किन के लिए। नहीं है तो आप चुटकी भर घर की हल्दी ले सकते हैं। इसमें थोड़ा सा शहद ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा दूध मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। तो इस तरह से मिक्स करके ये हमारा बहुत ही अच्छा फेस पैक तैयार हो जाएगा, जो कि बहुत ज़्यादा ग्लो लेकर आता है हमारे चेहरे में। अगर आपको डार्क स्पॉट पिगमेंटेशन है, वो भी धीरे धीरे कम हो जाती है। फेशियल हेयर की प्रॉब्लम है, वो भी धीरे धीरे इससे कम होने लगती है। बस उसका तरीका थोड़ा सा अलग है, जो मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी क्या करना है। तो यहाँ पे हमारा पैक तैयार है, अब इसे भी अपने चेहरे पे अप्लाई कर लेते हैं। तो ये हमारा चौथा स्टेप। अब इस तरह से पूरे चेहरे पे इस पैक को आपको अप्लाई कर लेना है और गर्दन को भी बिल्कुल नहीं भूनना है, क्योंकि गर्दन बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है गर्दन एकदम काली होती है, चेहरा चमक रहा होता है, तो ऐसा नहीं करना है। हमेशा जब भी पैक लगाएं गर्दन पे ज़रूर लगाएं, ताकि हमारी जो चेहरा है और गर्दन है एक जैसे नज़र आए। तो इस तरह से फटाफट से पैक लगा लेंगे। मैंने यहाँ पे पूरे पे पैक लगा लिया है और इसे सूखने के लिए छोड़ देंगे। सूख जाए फिर उसके बाद धोना है। पर अगर आपके फेशियल हेयर हैं उन्हें हटाना चाहते हैं तो इसको रगड़ के पहले उतारना है और उसके बाद इसे पानी से धोना है। तो यहाँ पे मैंने पानी से अपने चेहरे को धो लिया है और ग्लो आप देख सकते हैं मेरे चेहरे पे जो ग्लो आया है, मुझे खुद भी विश्वास नहीं हो रहा कि ये इतना बढ़िया है। इस तरह की बहुत सारी नेचुरल चीज़ों से मैं फेशियल करती हूँ, बहुत सारे फेस पैक लगाती हूँ, जिससे मेरी स्किन दिन पे दिन इतनी सुंदर होती जा रही है। तो आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, दूसरों को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा फेसबुक और इंस्टाग्राम पे। फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ।